हेलो व्हाट्सअप गाइस, आज हम इस वीडियो में देखने जा रहे हैं memo function in React 19। I know guys, अब आपके माइंड में आ रहा होगा भाई ये जो मेमो है, यूज मेमो है या यूज कॉल बैक हुक है, ये सब तो हट गए एंड इसके बदले आ चुका है फाइनली कंपाइलर, तो हम क्यों ये पढ़ रहे हैं? तो गाइस सबसे पहले तो ये बता देता हूँ कि ये जो कंपाइलर है वो एग्जैक्टली React 19 में नहीं है, इसका एक अलग ही पार्ट है वो कंपाइलर, ठीक है। एंड रही बात, वो अभी तक एकदम परफेक्टली आया भी नहीं, कैनरी में दो हम उसका यूज़ करके दिखाऊंगा मैं आपको। बट एक चीज़ आप रखिए कि लाइक अभी जस्ट वो रिलीज़ हुआ है, ठीक है, एंड अभी जस्ट ये अनाउंसमेंट हुआ कि ये इन तीनों की अब आपको नीड नहीं है, कंपाइलर अपना काम कर देगा अगर आप उसको यूज़ करते हो तो। लेकिन जब आप अभी कंपनी में जाओगे तो कंपनी तो कल, कल के दिन थोड़ी कंपनी बनी हुई है, कल के दिन थोड़ी कंपनी स्टैब्लिश हुई थी भाई, जमाने से कंपनी चल रही है एंड उस कंपनी में जमाने से React के एप्लीकेशन बने होंगे। तो जब वो React एप्लीकेशन जमाने से बना था तो वहाँ पे क्या कंपाइलर यूज़ किया था उन्होंने? नहीं ना, उन्होंने यूज़ तो यही किया है, मेमो क्या होगा, यूज़ मेमो क्या होगा, यूज़ कॉल बैक क्या होगा, मेमोराइज करने के लिए, है ना। तब जब आप अगर आ, आपकी नौकरी लग गई, अब आप बोलोगे कि चलो यार आपको एक प्रोजेक्ट पे बिठा दिया React का, इसको आप कंटिन्यू करो। अब बोले अरे सर इसमें तो मेमो सेमो यूज़ हुआ है, इसको हटाइए, अब आप कंपाइलर यूज़ कीजिए। बट जब आप वो करने जाते हो, आपने देखा अरे बाप रे, एक जगह नहीं दो, भाई वहाँ पे तो हज़ारों हज़ारों या सौ से ज़्यादा पेजेस होंगे एप्लीकेशंस के, कहाँ कहाँ जाके आप हटाओगे? एक जगह हटा दिया, कुछ मिस्टेक, पूरा एप्लीकेशन गया, समझ रहे हो। तो कहने का मतलब ये है कि दो कंपाइलर आ गया है, लेकिन कंपाइलर क्यों आया, किसके बदले आया और किस रीजन से आया, वो तो आपको कभी ज़िंदगी में पता ही नहीं चलेगा। क्योंकि आपको तो ऐसा है कि नहीं मुझे मेमो नहीं पढ़ना, यूज़ मेमो नहीं पढ़ना, यूज़ कॉल बैक नहीं पढ़ना। जब आप उसको पढ़ोगे नहीं, उसको समझोगे नहीं, उसमें अरे यार इसमें ये कमी थी, अच्छा इसमें ये प्रॉब्लम था, तभी कंपाइलर आया। जब तक वो आपके माइंड में बनेगा ही नहीं, आपको कभी कंपाइलर का कोई वैल्यू नहीं पता चलेगा। समझ रहे हो ना क्या कहने की कोशिश कर रहा हूँ, है ना। तो इसलिए ये memo, use memo and use call back आपको पढ़ना ही पड़ेगा, नो मैटर what, क्योंकि आपको लाइक एप्लीकेशन 99 100% एप्लीकेशन ही है जो जिसमें वो यूज़ हुआ होगा, ठीक है। सो या आई होप बातें थोड़ी ज़्यादा होगी। अगर आप कभी भी बातें ज़्यादा लगे आप स्किप कर सकते हो, मतलब वीडियो को नहीं, उस पर्टिकुलर पार्ट को चैप्टर्स में दे देता हूँ, आप डायरेक्टली प्रैक्टिकल में जंप कर सकते हो। तो देखो क्या होता है, ये एक फंक्शन है, है ना, जहाँ पे इज यूज्ड फॉर मेमो या मेमोइजेशन ऑफ फंक्शनल कंपोनेंट। दो ये प्रोनाउंसिएशन इसका डिफिकल्ट है, बट एग्जैक्टली अब डिपेंड करता है, ये सबके एक्सेंट अलग होते हैं। मेरा नेपाली एक्सेंट मैं किस तरीके से बोलता हूँ, कोई फॉरनर्स इसको किस तरीके से बोलेगा, इवन चाइनीज जापानीज उनका और अलग टोन आएगा, बट इट डजेंट मैटर, कभी भी टोन पे नहीं जाना किसी के, है ना। इट जस्ट मेमोइजेशन आप बोल सकते हो। एंड इसका सिंपल फंडा पता क्या है, दो ये टर्म थोड़ा सुनने में या ये जो कीवर्ड है या ये जो वर्ड है सुनने में थोड़ा जार्गन वर्ड जैसा फील आता है, बट रियलिटी में इसका मतलब ये है कि कोई भी कंपोनेंट में क्या प्रॉप चेंज हो रहा है या नहीं, ये चेक करना आपका मेमोइजेशन का काम होता है। मतलब एक कंपोनेंट में क्या प्रॉप चेंज हो रहा है, बस खत्म, इतना आपको समझना है। कंपोनेंट में क्या प्रॉप चेंज हो रहा है या नहीं, ये चेक करने का काम मेमोइजेशन है। एंड बस उसी के ऊपर ही आपका ये पूरा use mem, I mean use call back, use memo and memo है। कैसे मैं बता, ध्यान से देखना। इफ द प्रॉप्स, ठीक है, if the props of a memoized component have not changed, React skips the rendering for that component using the catch result instead. Simple. देखो I know guys आप ये इतना नहीं समझे, बट इसका सिंपल फंडा क्या है मैं आपको बताता हूँ, ठीक है। अभी थोड़ी देर में बताता हूँ प्रैक्टिकल में, don't worry. Do memoization only when necessary. And एक और मैंने एक इसका शॉर्टकट रखा है यहाँ पे, ये पढ़ के आपको पता चल जाए। ये आपका एक हायर ऑर्डर कंपोनेंट है, एच ओ सी है। And if you want to know more about H O C, let me know in the comment section. That we can use to wrap a components that we do not want to re-render unless props within them changes. Simple फंडा मैं बताता हूँ। आई होप ये पढ़ के तो आपको एक आइडिया आ गया है क्या है, प्रैक्टिकल में पूरा डाउट क्लियर हो जाएगा। मैंने ऑलरेडी आप लोगों के लिए प्रैक्टिकल पहले से बना के रखा है। डैट इज हुक्स करके मेरा जो कंपोनेंट था, use state, use ref, use reducer, use ID, use effect, context API, सब कुछ पढ़ लिया। नाउ मैंने एक न्यू मेमो करके फोल्डर बनाया है, उसके अंदर मैंने दो फाइल क्रिएट की है, एक है React memo dot J S X, दूसरा है आपका memo count dot J S X. फिलहाल अभी मैं आपको ये दिखाता हूँ, फिर अब मैं आपको ये दिखाता हूँ। तो हुआ ये कि मेरा ये जो React.memo है, मैंने इस तरीके से उस पर एक सिंपल सा काउंटर एप्लीकेशन बनाया, ठीक है। काउंटर एप्लीकेशन तो बनाया बनाया, लेकिन साथ में मैं एक और कंपोनेंट को उस कंपोनेंट के अंदर कॉल कर रहा हूँ, and that is my count component. मेरा ये जो React.memo कंपोनेंट में इसका अपना खुद का एक लॉजिक है, साथ ही साथ मैं एक और कंपोनेंट को कॉल कर रहा हूँ, that is my counts component. अब इस काउंट्स कंपोनेंट पे अगर मैं चलता हूँ तो अब ये वो पेज है जो मैंने अभी थोड़ी देर आपको पहले बताया था, ये वाला मेमो काउंट वाला। And the beauty of this component is कि भाई इसको किसी से लेना देना नहीं है, इसमें ना ही हम कोई स्टेट यूज़ कर रहे, ना ही हम कुछ प्रॉप्स पास करवा रहे पेरेंट टू चाइल्ड वाला। इसमें सिंपल हमने क्या किया हुआ है कि यूज रैप हुक की हमने हेल्प ली है, जहां पे जब जब अगर ये कंपोनेंट रेंडर होता है देन यूज रैप में we have one property called current, तो मैंने करंट प्लस प्लस कर दी जिससे वो इंक्रीमेंट होगा। तो इसका क्या मतलब होता है मैं आपको बताता हूँ, ध्यान से देखना, ठीक है। एंड क्यों हमें React.memo की नीड है वो आप, आपको पूरा क्लियर हो जाएगा। तो गाइस अब आप एकदम ध्यान से देखिएगा, है ना। आ, सबसे पहले तो आ, यहाँ पे मैं चलता हूँ, we have this React memo copy की, इसको आपको ऑब्वियसली यहाँ पे दिखाना पड़ेगा, ठीक है। इसको मैं हटा देता हूँ। All right, perfect, this is how my app dot J S X looks like. मैं यहाँ पे चलता हूँ। ऑल राइट गाइस, तो आप देख सकते हो कि कुछ वो आपको इस तरीके से दिखाई दे रहा है, ठीक है। This is our actual React memo वाला कंपोनेंट, ये मेरा वो काउंट्स वाला कंपोनेंट है। तो दोनों एक के नीचे ऑब्वियसली दिखेंगे एंड इनके बीच में स्पेस है क्योंकि मैंने टेलविंड सीएसएस यूज़ किया हुआ है। तो अब आप एक मुझे एक बात बताओ, ठीक है, जब मैं इस पर क्लिक करूँगा देखना क्या होता है। एक बार इसको रिफ्रेश करता हूँ। अभी फिलहाल here we have one times लिखा है। द मोमेंट मैं क्लिक करूँगा, ये देखो, ये देखो, देख रहे हो क्या हो रहा है यहाँ पे, जब जब मैं इसको क्लिक कर रहा हूँ मेरा ये जो कंपोनेंट है ये वाला बॉटम पे जो दिख रहा है उसकी वैल्यू भी अपडेट हो रही है, उसकी वैल्यू अपडेट हो रही है। तो कहने का मतलब क्या है, यहाँ पे देखो क्या लिखा है। तो गाइस फिर से आप यहाँ पे पीपीटी पे आइए, अब आपका डाउट क्लियर हो जाएगा। देखो क्या लिखा था इस, इस पर्टिकुलर पे, ये एक हायर ऑर्डर कंपोनेंट है that we can use to wrap the components that we do not want to re render unless props within them changes. I hope आप आपको पता चल गया होगा। मतलब React.memo हम इसलिए यूज करते हैं ताकि जो फालतू का री रेंडर हो रहा है ना हमारा कंपोनेंट बिना किसी वजह से, मतलब उसमें कोई प्रॉप्स चेंज भी नहीं हो रहा, उसके बावजूद वो फालतू का री रेंडर हो रहा है, उसको बचाने के लिए हम React.memo का यूज करते हैं। ये सबसे बेस्ट एग्जाम्पल यही है। मैं तो भाई मेरा जो कंपोनेंट है उसमें मेरे को बस इंक्रीमेंट करना है, लेकिन ये वाला जो कंपोनेंट है उसकी वैल्यू क्यों अपडेट हो रही है भाई, किस खुशी में अपडेट हो रही है? जबकि ये वाला जो मेरा कंपोनेंट है, अगर आप ध्यान से देखते हो मेमो काउंट्स वाले, इस पर तो ना मैंने, आप देखो ना, ना मैंने कोई प्रॉप्स पास की है, मैं तो सिंपल कॉल किया है, रखा है कि भाई चलो इसका डेटा दिखा दो बस, लेकिन वो तो भाई इसका डेटा ही चेंज कर दे रहा है, समझ रहे हो। तो ये मुझे क्या चाहिए, मैं भले ही इसमें जितनी भी बार क्लिक करूं, इसकी वैल्यू जितनी भी बार अपडेट हो, ये कंपोनेंट जितनी भी बार री रेंडर हो, मुझे फ़र्क नहीं पड़ता, मेरा काउंट्स कंपोनेंट रेंडर नहीं होना चाहिए। फर्स्ट टाइम तो ऑब्वियसली हो जाता है कि वैल्यू दिखे उसकी, बट सेकेंड टाइम फालतू में जब तक यहाँ पे मुझे कुछ चेंज ना करना पड़े तब तक इस कंपोनेंट को री रेंडर नहीं करना है। तो यहाँ पे आपका मेमो काम आता है, मतलब फालतू का जो री रेंडर होने से बचाने के लिए। एंड गाइस अगर आप इसको और बेटर तरीके से आपको समझना है कि मैं क्या बोल रहा हूँ तो ध्यान से देखिए, we have one devs tool that is profiler, and यहाँ पे मैं अब इसको रिकॉर्ड कर रहा हूँ, ठीक है। इसको एक बार रिफ्रेश कर देता हूँ एंड <laughs> चलो फिर से रिकॉर्ड करता हूँ, है ना। ये देखो ऑब्वियसली ये अपडेट हो रहा है, ये अपडेट हो रहा है, इसको मैं क्लोज कर रहा हूँ। सो द मोमेंट मैंने इसको क्लोज किया एंड बूम गाइस सी आपके सामने रिपोर्ट रेडी, जहाँ पे वाई डिड दिस रेंडर, ठीक है। आप देख सकते हो यहाँ पे ड्यूरेशन कितना टाइम, React.memo ये मेरा कंपोनेंट का नाम है, यहाँ पे ये मेरा कंपोनेंट का नाम है, इसको कितना टाइम लगा वो, आई मीन फर्स्ट टाइम जो हमने क्लिक किया ना कितना सेकंड इसने ली, एंड ये जो React.memo कंपोनेंट है क्यों रेंडर हुआ, बिकॉज यहाँ पे बोल रहा है कि one hook, hook one changed, ठीक है, ये तो नो प्रॉब्लम, बट बॉटम वाला भी तो मेरा रेंडर हो गया था। ये देखो वो ये है, देखो बहुत क्लियरली क्या बोल रहा है, काउंट्स वाला जो मेरा कंपोनेंट है बता रहा है ड्यूरेशन इतना। वाई डिड दिस रेंडर, ये क्यों रेंडर हुआ, because the parent component render. तो ये जो पार्ट है ना जहाँ पे चाइल्ड कंपोनेंट को कुछ लेना देना नहीं था, चाइल्ड कंपोनेंट अपने आप इंडिपेंडेंट, आज के टाइम में लोगों को इंडिपेंडेंट होने की खुशी है, मतलब वो चाहते हैं इंडिपेंडेंट होना। तो जब वो बोल रहे भाई मैं जब इंडिपेंडेंट बन चुका हूँ तो पेरेंट का अगर कुछ हो रहा तो मेरे पे क्यों रिफ्लेक्शन हो रहा है वो, तो इस तरीके का जो प्रॉब्लम होता है जहाँ पे चाइल्ड कंपोनेंट को लाइक जब तक चाइल्ड कंपोनेंट में कुछ चेंज ना हो तब तक उसको रेंडर नहीं करना है, उसको कॉल नहीं करना है, उसको वैल्यू चेंज नहीं करनी है, तब उस केस पे गाइस आपका मेमो काम आता है। यहाँ पे बता भी रहा है कि पेरेंट के चलते ये हो रहा है इस तरीके से। एंड एट द एंड में मैं आपको ये बताऊंगा कि जब आप मेमो यूज़ करते हो तब गाइस ये कॉल नहीं होगा, ठीक है, आप समझ गए ना। तो कैसे करना है देखो, बहुत ही ज़्यादा सिंपल, एक सिंपल तरीका तो ये है, एक्सपोर्ट जो आप यहाँ पे लिखते हो वो वहाँ पे ना लिख के आप यहाँ पे लिख दो एक्सपोर्ट डिफ़ॉल्ट। अगर मैं काउंट इस तरीके से करता, ठीक है, सो या here we have a counts, तब मुझे अब मैं यहाँ पे इसकी मुझे नीड नहीं पड़ती बाय द वे, इस तरीके से, है ना। तो अभी आ, अभी देखो अभी भी कोई आ, हमने कुछ ठीक तो किया नहीं, अभी भी ये बेकारी है, यहाँ पे अपडेट हो रहा है। बट अब यहाँ पे बहुत ईजिली लिखा था इन्होंने, एंड that is की we can use to wrap component with what, React memo. Wrap करना है हमें बस, ताकि वो फालतू का री रेंडर ना हो। तो बस इस कंपोनेंट को मुझे React.memo लिखना है एंड इस तरीके से रैप कर देना, ख़त्म। यही है आपका मेमो। कभी भी एक कंपोनेंट के अंदर अगर आप मल्टीपल चाइल्ड कंपोनेंट पास कर रहे हो एंड आप ये चाहते हो कि वो जो चाइल्ड कंपोनेंट है उनको कोई डिस्टर्ब ना करे, भले मैं पेरेंट में कितना भी री रेंडर स्टेट अपडेट करूँ, तब वहाँ पे हम मेमो यूज़ करते हैं। और ये मेक श्योर करता है कि भाई अनटिल एंड अनलेस अगर इस कंपोनेंट में कुछ चेंज हो गया तब आप इसकी वैल्यू अपडेट जरूर कीजिएगा, लेकिन अगर फालतू में ऊपर के किसी पेरेंट के कारण कुछ चेंजेस आ रहा है, इसको भाई डिस्टर्ब मत करो, खत्म। यही है, यही है इसका मतलब, और कुछ नहीं। इतना अगर आप कर दोगे तो आपका काम हो जाएगा। एंड बाय द वे ये जो React इस तरीके से आता है, आपको मालूम है कि React 19 में वो React इंपोर्ट करने की भी नीड नहीं है, आप डायरेक्टली मेमो को ही इस तरीके से इंपोर्ट कर सकते हो फ्रॉम our React library. इस तरीके से देखो ना, डायरेक्टली, बस इतना ही करना था बस, और कुछ नहीं। अब आप ध्यान से देखना, मैं इसको रिफ्रेश करता हूँ, इस पर क्लिक करता हूँ एंड बूम गाइस, सी ये देखिए, मैं कितना भी कुछ कर लूँ मेरा ये जो वैल्यू है ये देखो वन का वन ही है, मतलब ये कभी रेंडर हो ही नहीं रहा। मैं आ, आपको प्रोफाइलर में भी जाके दिखा सकता हूँ, जहाँ पे आ, इस पर एक बार चेक कर लूँ तो मैं कंपोनेंट्स प्रोफाइलर, चलो सब सही है, ठीक है। मैं आ, इसको एक बार रिफ्रेश करता हूँ। If you want to know more about profiler let me know in the comment section, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। मैंने इसको रिकॉर्ड कर दी, आ, इसको मैं इंक्रीमेंट पे क्लिक कर रहा हूँ, ठीक है। अब मैं इसको क्लोज करता हूँ, तब ये मुझे ग्राफ बना के देता है जहाँ पे आपको क्लियर पता चलता है क्या हो रहा है। ये देखो React.memo है यहाँ पे एंड या मतलब सिर्फ React.memo ही मेरा रेंडर हुआ, बाकी कुछ भी रेंडर नहीं हो रहा मेरा यहाँ पे। ये देखो यहाँ पे आप देख सकते हो counts did not render, this is it, ये रेंडर नहीं हुआ। तो मैंने स्टार्टिंग में क्या कहा था, मैं एंड में दिखाऊंगा कि अगर हम मेमो यूज़ करते, अब ये जो मेरा काउंट कंपोनेंट है ना, ये कॉल कभी नहीं हो, देखो रेंडर नहीं हो रहा है, ये सिर्फ अपना ये पेरेंट वाला अपना काम कर, अपनी दुनिया में खुश है। काउंट ने बोला भाई मेरे को कुछ चेंज नहीं करना, मेरी वैल्यू चेंज होगी तभी मैं अपना कंपोनेंट चेंज करूंगा, री रेंडर करूंगा, बट पेरेंट के चलते तो मुझे अपना कुछ चेंज नहीं करना, डिसीजन मेरी लाइफ में खुद लूँगा।
समझ रहे हो? तो <laughs> या देखो पता भी रहा है did not render, बातें खत्म। इस स्टार्टिंग में मैंने क्या दिखाया था, because the parent rendered, reason कुछ उस तरीके का आया हुआ था ना, बट यार दिस इज इट, इतना ही है गाइस। समझ गए ना मैं क्या कहने की कोशिश कर रहा हूँ। React.memo आपको यूज़ करना है जब आप मल्टीपल कंपोनेंट्स, बेसिकली एक पेरेंट के अंदर मल्टीपल चाइल्ड है एंड आप चाइल्ड को डिस्टर्ब नहीं करना चाहते अनटिल एंड अनलेस उसमें कोई प्रॉप्स आप पास करो जो कंटिन्यूसली चेंज हो रही हो, या जेन्युइनली चाइल्ड अपने आप को रेंडर करवाना चाहता है। ये दो केस है तो आप लाइक एज इट इज़ रहने दो, एल्स आपको इसको डिस्टर्ब नहीं करना है, उसके लिए हम मेमो का यूज़ करते हैं। या तो आप इस तरीके से मेमो को रिटर्न करो या तो डायरेक्टली आप यहाँ पे भी मेमो को रिटर्न करवा सकते हो। एंड अगर आपको वहाँ पे करना होता, चलो वो भी दिखा देता हूँ, एक्सपोर्ट एंड बस आपको मेमो ही तो लिखना है और क्या करना है, ख़त्म। इस तरीके से भी आप कर सकते हो, ठीक है। अगर यहाँ चलता हूँ, does not provide an export named, uh sorry यहाँ पे तो हमने जब एक्सपोर्ट, इसको अब मुझे कर्ली ब्रेसेस के अंदर लेना पड़ेगा ना, क्योंकि जब भी आप एक्सपोर्ट्स करते हो without using default keyword, then आपको ऑब्जेक्ट की तरह उसको ट्रीट करना पड़ता है, ठीक है। तो आई गेस यहाँ चलो ठीक है, एंड या दिस इज इट, मेरा काम हो गया, ये रेंडर नहीं हो रहा है कभी भी। तो या गाइस दिस इज इट, आज इस वीडियो के लिए इतना ही। होप वीडियो बहुत ही ज़्यादा पसंद आएगा, कॉन्सेप्ट पता चल गया होगा कब आपको React.memo यूज़ करना है, सिंपल, ठीक है। कल के वीडियो में मैं बताऊंगा आपको यूज़ मेमो, एंड देन उसके नेक्स्ट वीडियो में मैं आपको बताऊंगा यूज़ कॉल बैक हुक। तो ये दोनों को भी आप एक बार समझ जाते हो तो आप कहीं ना कहीं अपने आप को React मास्टर्स कह सकते हो, क्योंकि कॉन्सेप्ट हम ऑलरेडी सब देख चुके हैं। रही बात है एडवांस हुक्स, वो भी हमारा ऑलमोस्ट कंप्लीट होने वाला है। गिने चुने एक दो हुक्स बाकी है जो आ, आप जब जॉब लग जाएगी, जब काम करना पड़े तब आप उसको समझ सकते हो, बट मैं वो बताऊंगा, डोंट वरी। बट एटलीस्ट इतना अगर आप कर ले तो it's more than enough. So yeah guys, please playlist को चेकआउट कीजिएगा, सोर्स कोड है यहाँ पे सिर्फ ₹199 रुपीज़। एक बर्गर ना मिले आपको, कुछ ना मिले इसमें, बट मैं पूरी ज़िंदगी भर की कमाई, आई मीन मेरा जो स्टार्ट टिल एंड सारे वीडियोस के सोर्स कोड सिर्फ ₹199 में आप लोगों के साथ शेयर करूँ ताकि आपकी हेल्प हो जाए, ठीक है। एंड वीडियो पसंद आए तो लाइक कीजिए, दोस्तों के साथ भर भर के शेयर कीजिए। Next target is 7 lakh subscriber, अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ कर दीजिएगा। मिलता हूँ मैं आपको नेक्स्ट वीडियो में, till then guys thank you so much, take care.